Hello everyone, welcome back to our online class today. आज का हमारा टॉपिक है microbiology BSc third year student के पेपर फर्स्ट की फिफ्थ यूनिट में microbial hydrogen production. और आज ये microbial hydrogen production का पोर्शन डी पढ़ने वाले हैं, मतलब microbial hydrogen production by fermentation, उसी में हम पढ़ने वाले हैं photofermentation. Let me introduce myself, professor ruqaiyya. अभी हमारा टॉपिक चल रहा है बायोलॉजिकल hydrogen production प्रोसेस। हमने फर्स्ट पार्ट में, मतलब फर्स्ट पोर्शन में बायोलॉजिकल hydrogen production के बारे में पढ़ा कि why hydrogen is a biofuel. फिर सेकंड पोर्शन में पढ़ा हमने biophotolysis के बारे में और डायरेक्ट biophotolysis के बारे में, और तीसरे में पढ़ा indirect biophotolysis के बारे में। अब हम फोर्थ पोर्शन में पढ़ने वाले fermentation से कैसे बायोलॉजिकल हाइड्रोजन का प्रोडक्शन होता है, और उसमें सबसे पहला हम पढ़ने वाले हैं photofermentation. photofermentation में ऑर्गेनिजम्स यूज होते हैं सल्फर, सल्फर यूज करने वाले और नॉन सल्फर microorganisms, और इसमें रिएक्शन इस प्रकार होती है C six H twelve O six plus water, it gives rise to the carbon dioxide plus hydrogen. Okay, चलिए आज का हमारा हम टॉपिक समझते हैं। fermentation से कैसे बायोलॉजिकल हाइड्रोजन का प्रोडक्शन होता है। The hydrogen produce in photofermentation by photosynthetic organism. हम अच्छे से जानते हैं फोटो है और fermentation है, तो फोटो का मतलब ही यहाँ पर होता है सनलाइट। ओके, अब सनलाइट का है तो it means कि कोई ना कोई इस सनलाइट को यूज करके केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा। तो ये जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होता है वो होता है फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स के द्वारा। वो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स सल्फर ऑर्गेनिजम्स भी, मतलब सल्फर बैक्टीरिया भी हो सकते हैं और नॉन सल्फर बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, जो लाइट के साथ प्रोडक्शन करते हैं हाइड्रोजन का। These photosynthetic bacteria are lack of photosystem second and perform photosynthesis with photosystem first for hydrogen production. हमने जैसे biophotolysis में पढ़ा था उसमें फोटोसिस्टम दोनों होते हैं microorganisms में, मतलब कौन से वाले, एक तो अलगी और साइनोबैक्टीरिया में दोनों फोटोसिस्टम पाए जाते हैं P S one and P S two. लेकिन ये जो photofermentation करने वाले microorganisms होते हैं जैसे कि सल्फर और नॉन सल्फर बैक्टीरिया, उनमें फोटोसिस्टम सेकेंड की कमी पाई जाती है और वो फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया है वो फोटोसिस्टम फर्स्ट के द्वारा ही करते हैं।
The process still requires light as source energy. परंतु इस क्रिया में ऊर्जा के लिए हमें फिर भी सूर्य की किरणों की आवश्यकता होती है। But the photosynthetic bacteria in this process not powerful enough to split water, so the process utilize organic acids, acetic acid like acetic acid as electron donor to generate hydrogen. हम्म, इनमें फोटोसिंथेटिक जो बैक्टीरिया होते हैं वो लाइट को यूज़ तो करते हैं एज अ ऊर्जा के लिए, मतलब ऊर्जा के वास्ते वो यूज़ तो करते हैं, लेकिन वहाँ पर जो उनकी जो एनर्जी होती है वो इतनी पूरी नहीं पड़ पाती कि वो पानी को, पानी के मॉलिक्यूल को तोड़ सके। तो इसीलिए उन्हें ज़रूरत पड़ती है ऑर्गेनिक एसिड की। वो ऑर्गेनिक एसिड को प्रयोग में लेते हैं, जैसे कि ऑर्गेनिक एसिड कौन से हो गए, एसिटिक एसिड, ये वाला C H three C double O H, इसके साथ वो वाटर को लेते हैं और साथ ही वो लाइट एनर्जी लेते हैं। लाइट एनर्जी ये तीनों को वो, जो जब वो रिएक्शन होता है उनके अंदर, तब वो प्रोड्यूस करते हैं hydrogen प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। जैसे कि इस वाले डायग्राम में आप देख सकते हो, यहाँ पर दोनों डायग्राम में fermentation के दिए गए हैं, photofermentation और डार्क fermentation. अब यहाँ पर आप देखेंगे जो photofermentation करते हैं वो कार्बन सोर्स के तौर पर C six H twelve O six को लेते हैं, लाइट लेते हैं और एन एरोबायोसिस न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, मतलब किसी भी तरीके के न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। तब क्या होता है, ये जो लाइट, ये तीनों मिलकर एक रिएक्शन बनाते हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड और hydrogen रिलीज होता है। ओके, लेकिन डार्क fermentation में लाइट एनर्जी ही ही नहीं, तो वहां पर वो अल्कोहल्स एसिड्स को प्रोड्यूस करते हैं, साथ ही hydrogen को प्रोड्यूस करते हैं। इस प्रकार से दोनों में सिर्फ लाइट के डिफरेंस की वजह से रिएक्शन चेंज हो जाती है। There is no oxygen evolution during the process, such process known as anoxygenic photosynthesis. इस वाले जो रिएक्शन में आप देख सकते हो ऑक्सीजन रिलीज नहीं हो रहा है, जो हमारे biophotolysis में होता था, यहाँ पर ऑक्सीजन रिलीज नहीं हो रहा है, तो इसीलिए इस तरीके की क्रिया को एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस कहा जाता है, एनऑक्सीजेनिक प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। अब यही फिर से बात आई कि हम ये फोटोसिंथेसिस वाली प्रक्रिया क्यों कर रहे हैं, photofermentation क्यों कर रहे हैं hydrogen को प्रोड्यूस करने में, तो उसके भी कुछ फायदे हैं। The advantages of production hydrogen via photofermentation with purple, purple sulphur non sulphur bacteria is the ability to liberate 100% of electrons from organic substrate to generate hydrogen and carbon dioxide, which make fewer byproducts in waste stream from this process.
फोटो किण्वन के फायदे, मतलब photofermentation के फायदे। बैंगनी के साथ फोटो किण्वन के माध्यम से उत्पादन hydrogen का लाभ गैर सल्फर बैक्टीरिया hydrogen और कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करने के लिए कार्बनिक सबस्ट्रेट से 100 परसेंट सौ प्रतिशत इलेक्ट्रॉनों को मुक्त करने की क्षमता है, जो इस प्रक्रिया से अपशिष्ट प्रवाह में कम उत्पाद बनाते हैं। अगर समझने के लिए आपको बताऊँ तो इसमें क्या होता है कि photofermentation के हम प्रोसेस इसलिए करते हैं क्योंकि जो pulper sorry purple non sulphur bacteria होते हैं उनमें वो क्षमता होती है कि वो पूरे जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट में से ले लेते हैं और हंड्रेड परसेंट उनका प्रयोग कर लेते हैं, जिस कारण वो हंड्रेड परसेंट hydrogen भी प्रोड्यूस कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड भी बनाते हैं। और जो उनके साथ जो बायो प्रोडक्ट्स बनाते हैं, मतलब ऐसे प्रोडक्ट जो उनके साथ थोड़े बहुत आ ही जाते हैं, ऐसे वाले प्रोडक्ट जो बनाते हैं वो बहुत ही कम होते हैं कि इस कारण वेस्ट में बहुत ही कम प्रोडक्ट्स निकलते हैं। The, the photofermentation bacteria are capable to use wide variety of organic substrate which can be obtained from available waste streams such as organic agricultural and industrial wastes. Photo किण्वन बैक्टीरिया विभिन्न प्रकार के जैविक सबस्ट्रेट का उपयोग करने में सक्षम है, जो कार्बनिक कृषि और औद्योगिक अपशिष्ट जैसे उपलब्ध अपशिष्ट धाराओं से प्राप्त किए जा सकते हैं। इनका ये, इसका इजी मीनिंग ये है, मैं देखो सबसे पहले इंग्लिश में भी आपको ट्रांसलेट कर रही हूँ, हिंदी में भी बोल रही हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाने का पोर्शन रखती हूँ। आप चाहो तो समझाने का लिख सकते हो, आपकी मर्जी, ना लिखना है तो वो भी मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें क्या होता है कि जो photofermentation में जो बैक्टीरिया है पर्पल नॉन सल्फर बैक्टीरिया, उनमें ऐसी क्षमता होती है कि वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट को यूटिलाइज कर सकते हैं, मतलब प्रयोग में ले सकते हैं, जिस कारण वेस्ट स्ट्रीम बहुत ही कम निकलती है। और वेस्ट स्ट्रीम में भी जो हमारे आप समझ लो जैसे कृषि विभाग में आया या औद्योगिकी विभाग में आया, मतलब इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल वेस्ट में सबसे ज़्यादा चीज़ें जो निकलती है वो होता है ऑर्गेनिक वेस्ट निकलता है। इस ऑर्गेनिक वेस्ट को ही यूज़ करके हम hydrogen आराम से बना सकते हैं photofermentation के द्वारा। This will result an advantage to economy of hydrogen production and waste management. इसमें hydrogen उत्पादन और अपशिष्ट प्रबंधन की अव्यवस्था को फायदा भी होता है। इसमें यह फायदा देखा गया है कि जो भी इकोनॉमी होती है hydrogen production या वेस्ट मैनेजमेंट में हमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिले, क्योंकि इसमें ज़्यादा पैसे नहीं लग रहे और ज़्यादा से ज़्यादा हमें फ्यूल मिल रहा है जो हमें आगे जाके बहुत ही लाभदायक हो सकता है।
फॉर एन एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए the usage of industrial waste water as substrate has been successful in generate hydrogen. उदाहरण के लिए सबस्ट्रेट के रूप में औद्योगिक अपशिष्ट जल का उपयोग hydrogen उत्पन्न करने में सफल रहा है। उन्होंने एक एग्जाम्पल भी करके देख चुके हैं जिसमें उन्होंने इंडस्ट्रियल का वेस्ट वाटर लिया, ऐसा पानी जो इंडस्ट्री से सिर्फ बाहर है ना फेंका जाता है, जो किसी भी काम का नहीं होता, जो हमारी नदियों में जाता है या हमारे समुद्र में फेंक दिया जाता है। ऐसे पानी को उन्होंने सबस्ट्रेट के तौर पर यूज़ किया जिससे उन्होंने hydrogen बनाकर भी देख लिया और वो बहुत ही सक्सेसफुल रही। वो वह क्रिया या उनका जो एक, एक एक्सपेरिमेंट था वो बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है। इसलिए उन्होंने कहा कि वेस्ट को हम यूज़ करके hydrogen बनाएंगे जो आगे जाके hydrogen as a biofuel use हो सकता है। आज की हमारी वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। Thank you. Next video में हम डार्क fermentation के बारे में पढ़ेंगे और जिन्होंने प्रीवियस वीडियो ना देखी हो तो प्लीज़ उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो आप वहाँ से पहले लिंक पर जाके पुरानी वीडियोस देख लीजिए microbial hydrogenproduction की, उसके बाद ये वाली वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। Thank you.